आज मैं आपको Winitrix की General Purpose Embedded Trainer Board जो की Advanced Version है उसका Demonstration करना चाहता हूँ जो की मेरा Main Board ये आपका हो गया और 8051 Daughter Board हो गया जिसका Module Number ET89CSRD2 आपका Daughter Board हो गया जो की हमारा इसके जो हमारे Experiments हैं उसके बारे में मैं आपको कुछ Modules का Demo करने जा रहा हूँ सबसे पहले मैंने क्या किया इसका जो Software है जो Prog SP है जो की इसके साथ Computer से Interface होगा With the Help of आपका USB Cable है जो हम इसके साथ Provide करेंगे ये मैंने इसको इसके साथ इंसर्ट कर दिया है तो आप देखेंगे इसमें USB के चुरूब पावर आगी है और मैंने पावर आउन कर दिया है अब मैं इसका प्रोग SP सॉफ्टर अगर जैसी आपका एनेबल करता हूं तो आप देखो कि यहां पे एनेबल आपका प्रोग SP आगा अगर मैं इसको क्या लोड फाइल करूंगा तो मैंने इसके अंदर हमने एक्जम्पल दिये है तो आप देखोगे ग्राफिकल LCD का प्रोग्राम जैसी में इसमें आटो में जैसी करता हूं तो आप देखोगे मेरे को प्रोग्राम में इन सर्किट में प्रोग्रामिंग के लिए यह मेरे को न से इस microcontroller के अंदर आ रही है और उसको प्रोग्राम करने के बाद यह आपका आप देखोगे हाँ मैंने verify करेगा इस program को कि verify हो गया है या नहीं हो गया है उसके according लिए आप देखोगे तो यह आपकी programming बार आपकी चल रही है जैसे अभी programming हो रही है उसके बाद जब programming हो जाएगी तो आप इसको यह हमने verify flash करेगा कि particular मेरा इसमें verify यह program इसे buffer से करेगा उसके बाद हम क्या करेंगे जब यह programming mode हो जाएगा और verify हो जाएगा तो उसमें हमने क्या करेंगे हमने program mode में यह नीचे jumper रखा है क्योंकि program mode हो गया इसी program को मेरेको करना NOW allazed तो आप दिखो क्योन के ready हो गया है अम मैंने क्या कर रहा इसका मतरे ready आपको हो गया यह program आपके इसके अंदर आ गया है हम मैने क्या कर दो मैंने पिन आउद दी हैं जो पी दिया तो आप देखेंगे इसमें मेरा जनरली आप देखोगे तो यह ग्राफिकल LCD ने जो हमने प्रोग्राम लिखा था तो आप देखोगे इसमें आपका वेनेटिक्स एटी-51 ट्रेनर मोड आ गया और जो मैंने इंट्रोड्यूस किया है वह आपका डिस्प्ले हो गया है तो इससे क्या है मैंने कहा करा इस डॉट्टर बोड से ग्राफिकल LCD का इंटरफेस किया है तो मैं आप नेक्स्ट आपको मोडूस बताऊंगा मेरा मोडूल है 16 x 2 की LCD डिस्प्ले इंटरफेस करा हूँ जो की माइक्रो कॉंट्रोड के साथ है तो सेम मैंने प्रोसेजर वही करा लोड फ्लेश करा और LCD.hex की फाइल इसमें डाउनलोड करी है जैसे मैंने पहले आपको बताया था ये LCD.hex की उसके बाद जैसी मेरा ये प्रोग्राम फिस दोस जागा, इसको मेरे को प्रोग्राम करने के बाद इसको एक्जिगूट करने के लिए मैंने क्या कर आ, ये जंपर्स UP and DOWN करें क्यूंकि इस प्रोग्राम को मेरे को उसमें जड़ा हमने मैन मैंनोस में इसमें connection दियें तो यही Micro Controller के Set Pin Out दाऊंगा तो आप देखेंगे यह मेरे को One Number Pin का ध्यान रखना है और इसमें आपको Insert करना LCD Modules के बारे में जैसी मैंने इसको यहां से Reset किया तो आप देखेंगे यहां पर Venetix ET51 L Tainer डिस्पेले हो गया Start अब मैं आपको ADC Zero General Interface करने जा रहा हूं Micro Controller साथ तो मैंने same with the help of इस Software की तरह से लोड करा program ADC.hex के नाम से यह मैंने hex file जो है उसके Micro Controller के अंदर डाउनलोड कर लिए है इस प्रोग Speed Software के थूरू तो जैसी मैं इसमें कर लूँगा इसको मैं एक्जेकूट करने के लिए मैंने आपको जैसे पहले बताया था program के लिए यह मैंने downward कर दी है बाकी और upward कर दिया क्योंकि इस इसके साब से मैंने LCD में display कराने के लिए दो connecting लगाई है signal cable और LCD के साथ मैंने ADC के साथ जो हम use करें line तो यह मैंने दोनों cable लगाई है जो हमने menus में दिया अब इसमें जैसी मैं reset करता हूँ ADC display development kit आएगा और जो भी data क्योंकि open आई तो आम मैंने जब suppose इसको ground करता हूँ channel 0 को जैसी इसमें मैं एक signal देता हूँ तो आप देखो ADC data 00 आपका show कर रहा है अगर मैंने इसमे 5 volt अगर insert कर रहा है analog to digital में तो आप देखोगे तो यह आपका जैसी मैंने 5 volt से इसको इसमें लगाया तो आप देखोगे उसमें ADC के इंदर देख सकते हैं अब मैं आपको DAC interface करा रहा हूँ microphone साथ तो आप देखेंगे जैसी मैंने DAC का program इसमें insert कर दिया है और इसको debug कर रहा हूँ तो यह same मैंने आपको position बता ही है यह downwards होने है तो आप देखेंगे यह connection मैंने display के लिए LCD पर कर रहा है तो आप जैस उसमें मैंने signal के पर लगा दिया output के लिए तो यह मैंने with the help of connecting के पर लगाया तो मैंने CRU के head से अगर आप देखोगे जैसी मैंने ground लगाया और इसको आप देखोगे तो आप देखोगे with the help of DSO तो आप देखोगे मेरा ramp generate हो जाता है जिससे कि यह मेरा observe हो रहा है with the help of DSO जि मैंने waveform achievement किये है अब मैं आपको stepper motor जो की मेरी stepper motor है और इसका यह जो मोडूस है वो Micro control से interface कर रहा हूं तो मैंने आपको जैसे पता है मैंने program load कर लिया stepper motor का smc.ex के नाम से यह आपको ने download कर लिया with the help of progress USB तो उसके बाद मैंने इसको debug करने के लिए यह मैंने display पर मैं लगा रहा हूं जो केबस मेरी लग रही यहाँ पर वो stepper motor के मैंने connecting cable लगा दिया stepper motor के section में जैसी मैंने इसको reset किया तो आप देखोगे stepper motor development kit running और यह मेरी stepper motor is running with the help of software hardware क्योंकि यह daughter board है और यह आपका mother board है और यह मैंने यहाँ पे लगा रख है stepper motor जिससे की मेरी stepper motor मैं एक experiment कर सकता हूँ हम मैं आपको seven segment display जो की मेरी चार seven segment लगे है उसमें मैं demo करने जा रहा हूँ तो with the help of software से आप seven segment display dot की hex file आप download कर लेंगे उसके बाद मैंने आपको जैसे बता है इसी program को debug करने के लिए आपको jumper setting करना है और cable आपने seven segment लगे जैसे मैंने reset करा तो मैंने आप देखोगे seven segment display में one two three and four जो की मेरा display हो रहा seven segment में और हमने जो यह cable signal लगाई है with the help of यह जो मैंने CPU की pins है पिन आउट दी है उसके साब से आप seven segment display interface कर सकते हैं अब मैं आपको eight led outputs का demo करने जा रहा हूं तो मैंने software के फ्रूव से हमने इसमें आप देखोगे यह led eight led.hex के फाइल डाउनलोड कर ली है उसके बाद मैंने को इसको इंटर्डूस करने के लिए यह cable से लगाया जो की मेरा cn15 से आपका यह led output पर आप देखोगे इसमें फाइफ फाइव मैंने इसमें कराया तो इसमें क्या alternate मेरी led जे लेंगे अगर आप जैसे देख रहे हैं तो इसके बी आउटपूट है तो इसमें particular 55A में जो भी मेरा मैंने timing दिया है उसके साब से मेरा वर्जर आपका यह आपका वर्जर आउटपूट दे रहा है तो इससाब से आप बर्जर भी इंटरफेस इस से कर सकती हैं कोगे मेरे और भी different test के मोडूस है जैसे matrix के हैं keyboard इंटरफेस ह है आपका यह रिले है और रिले है अप्टो है इस तरह से जो भी आप इसमें इसके help से आप प्रोग्राम बना सकते हो और execute सकते हो जिसी साब से यह मेरा मोडूस दी है उसके साब से आप यह perform कर सकते हैं thank you very much